हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे हम lauki ke kofte की सब्जी और ये सब्जी यकीन मानिए आपको ढाबे और होटल वाले सब्जी की याद दिला देगा। इतनी टेस्टी सब्जी ये बन के तैयार होती है और मिनटों में बन जाती है, मतलब बहुत आसान तरीके से बन जाती है। आप इसे घर पे बना सकते हो जैसे हमने बनाई है। अगर ऐसे बनानी है, हमारा भी नया तरीका है, तो आप इसे भी देख लें और ऐसे बनाएं। एक किलो लौकी ली है, उसको पहले कद्दूकस किया और उसका जितना पानी था मैंने हाथों से निकाल के मतलब निकाल दिया है। अब ये बिना पानी की है। इसमें हमने एक कप पहले बेसन डाला है, आधे चम्मच हल्दी, एक चम्मच नमक और एक चम्मच हम इसमें मिर्च डाल देंगे। इसको पहले एक कप बेसन के साथ ही मिला के देखते हैं हम। इतने में अगर ये एक कप बेसन काफ़ी है तो डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर थोड़ा सा लगता है कि ये ज़्यादा पतला हो गया तो आधा कप बेसन और लग जाएगा। ये देख सकते हो, अगर हम इसका पानी ना निकालते तो इसमें बहुत बेसन लगता और जितना बेसन लगेगा इतने फिर ये टाइट हमारे पकोड़े बनेंगे। तो ये देखिए आधा कप मैंने और डाल दिया है बेसन इसमें। इसको भी हम मिला लेंगे। बेसन यहाँ पे कप कम ही डाले, मतलब अच्छे तरीके से डाले लेकिन कम डाले। हम जब इसके पकोड़े बनाते हैं ना तो क्या होता है, वो पकोड़े टाइट हो जाएंगे अगर बेसन ज़्यादा हुआ तो। तो इससे पहले क्या करें, घिया का जितना पानी है वो निकाल ले, फिर एक डेढ़ कप बेसन में एक कटोरी में आराम से ये मिल जाएगा। पतला भी नहीं होगा और एकदम टाइट भी गोल नहीं बनेगा। इधर ये हमने ये देखिए थोड़े से तैयारी करते हैं तड़के की। टमाटर, मिर्च, लहसुन बारीक पीस लेंगे और इधर हमारा तेल भी गर्म हो चुका है। अब जो हमारा बेसन का घोल बनाया था लौकी वाला, वो थोड़े थोड़े इस तरह तेल में हम डालते रहेंगे। सेम वही करना है जैसे हम पकोड़े बनाते हैं, एक तरह के ये पकोड़े ही बनते हैं। तो ऐसे ही हमने इन सभी पकोड़ों को आराम से बना के दिखाते हैं आपको। गैस को मीडियम कर ले, नहीं तो एकदम तेज में ये एकदम बाहर से एकदम पक जाएंगे और अंदर हल्का सा बेसन कच्चा रह जाएगा। तो मीडियम आंच पे अच्छे से पकने देने। ये देखिए कितने अच्छे तरीके से ये पक रहे हैं। और इसको मैं ये देखिए कितने अच्छे से ये निकाल के पूरे पकोड़े हैं जितने मैं आपको सभी को बना के दिखाऊंगी। यकीन मानिए दोस्तों, इस तरीके से आप बनाते हो ना ये सब्जी इतनी अच्छी इतनी टेस्टी बनती है कि खाते खाते टाइम आपको ढाबों वाले की सब्जी याद आ जाएगी कि सेम वैसे ही लगती है। इतनी टेस्टी बनती है कि बस जवाब नहीं इस सब्जी का। बहुत पसंद आती है ये कोफ्तों की सब्जी। और सीजन भी घिया का है तो आप हफ्ते में एक दो बार इसे ज़रूर बना सकते हैं। ये देखिए हमारे पकोड़े बनके तैयार हो चुके हैं कोफ्ते। तो इन कोफ्तों को हम निकाल लेते हैं।
इतने ही इनका कलर होना चाहिए। ये देख सकते हो, ज़्यादा अगर तेल में ऐसे बस पकाते रहोगे पकाते रहोगे तो ये एकदम टाइट हो जाएँगे। लेकिन टाइट हमने कोफ्ते नहीं रखने, एकदम सॉफ्ट रखने हैं, ताकि मुँह में जाते भी घुल जाए, खाते टाइम भी एकदम मज़ा आ जाए कि कितने टेस्टी ये कोफ्ते बने हैं। ये देखिए, मैं जितने हमारे पास गोड़ा, मैं सभी का बारी बारी करके इसको बना के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए, मैंने काफ़ी सारे कोफ्ते बना के तैयार कर लिए हैं, ये देख सकते हो। इनमें से कुछ तो बच्चे उठा उठा के ज़रूर लेके जाएँगे, उससे पहले मैं इसकी सब्ज़ी बना लेती हूँ। मैंने तेल गरम कर लिया, जीरा डाल दिया, तेज़ पत्ता, छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का। अब इनको हम हल्का सा सेक लेंगे, भून लेंगे। फिर जो हमने प्याज काटी है, छोटी प्याज है तो दो काट ले, अगर बड़ी प्याज है तो एक काफ़ी है। ये देख सकते हो मैंने इनको प्याज को भूनना है अच्छे तरीके से। प्याज की कोई इसमें कच्ची स्मेल ना आए रहे, इसलिए हमने प्याज में अच्छा टाइम देना है कि ये जब तक भूनता रहे। तो इसमें कलर कितना अच्छा आना चाहिए कोफ्तों में, तो वो तो बहुत ज़रूरी है। तो उसके लिए हमने ये लाल मिर्च का पाउडर पहले ही डाल दिया है प्याज के अंदर, ताकि अब ये जो कलर आएगा, ये कलर लास्ट तक आराम से रहेगा। ये देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया हुआ है इसका। तो ये देखिए कितने अच्छे से प्याज हमारी भूनती जा रही है। और भून जाने के बाद हम इसमें क्या करेंगे, जो हमने मिक्सी के जार में बारीक टमाटर, लहसुन और मिर्च बारीक पीस ली थी वो डालनी है। ये यहाँ पे प्याज हमारे अच्छे से भून जानी चाहिए। भून चुकी है प्याज, तो हमने ये टमाटर की प्यूरी जो थी वो डाल दी है। अब इसको भी हमने कम से कम दो मिनट तीन मिनट के लिए पका देना है। अच्छे से इसको पकाते रहें जब तक इसमें मसाले हैं ये तेल ना छोड़े। इसमें आधी चम्मच हल्दी डाल दी, एक चम्मच नमक डाल दिया है, थोड़ा सा हम धनिया पाउडर भी डाल देंगे, क्योंकि नमक का ध्यान रहे। नमक हमने पहले भी कोफ्तों में अच्छे तरह डाल दिया था, तो जितना बाकी है वो इस टाइम डाल लें, लेकिन ध्यान से डालें। तो ये देखिए हमने इसमें कम से कम दो तीन मिनट के लिए हम इसको पकाते रहेंगे और तेल निकलना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे भी ध्यान देने की बातें हैं कि हमने एक गिलास पानी डाला है। अगर आपको ये ग्रेवी जो ये कोफ्ते की सब्ज़ी है थोड़ी हल्की सी तरी वाली चाहिए, ग्रेवी वाली चाहिए, तो आप एक गिलास कम है आपके लिए। अगर हमें क्या पसंद है कि हमें हल्का सा ना इसमें कोफ्तों में तरी चाहिए, अच्छी लगती है वो। एकदम सूखी सूखी से कोफ्तों की सब्ज़ी अच्छी नहीं लगती, क्योंकि बनने के बाद भी आध घंटे बाद भी वो एकदम सूख जाती है तो एकदम टाइट हो जाती है सब्ज़ी, सूखी सूखी सी हो जाती है। तो इसलिए मैंने इसमें दो गिलास पानी डाला है। ये पानी आप अपने हिसाब से डाल लेना जित जैसे आपको बनानी है। पानी को इतना उबलना चाहिए, ये देखिए दो तीन उबाल इसमें अच्छे से इस तरीके से आने चाहिए, तब हमने इसमें कोफ्ते डालने हैं, उससे पहले नहीं डालने, क्योंकि कोफ्ते एकदम अच्छे नहीं बनेंगे इस तरीके से, कोफ्तों में कोई टेस्ट नहीं बनेगा। ये अच्छे से उबल गए, दो तीन बार इसमें उबाल आया है पानी में, तब मैंने इसमें ये कोफ्ते डाले हैं। अगर आपको ये तरीका मेरा पसंद आया है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करो, और एक दो कमेंट भी कर दिया करो कि साथ में कैसी बनी है, आप कैसे बनाते हो, ये हमने जो बनाई है वो कैसी बनी है, तो थोड़ा सा और दूसरी वीडियो बनाने के लिए भी हौसला हो जाता है। तो ये देखिए हम इसको दो मिनट, दो तीन मिनट के लिए और अच्छे से बना लेंगे, मतलब कि मीडियम गैस पे अच्छे से पका लेंगे इसको। यहाँ पे ये देखिए एकदम फ़िलहाल आपको थोड़ी तरी वाली सब्जी लगा, लग रही होगी ये, लेकिन इसको बंद करने के बाद आध घंटे के बाद भी एकदम सूखी सूखी हो जाएगी। तो इसलिए मैंने इसमें दो गिलास पानी डाला था कि बनने के बाद भी अगर रखते हम इसको तो एकदम गाढ़ी ना बने, वो अच्छी नहीं लगती। किसी को लगती है तो एक गिलास पानी डाल ले। ये देखिए मैंने कितने अच्छे तरीके से ये कोफ्तों की सब्ज़ी बना के तैयार की है। यकीन मानिए दोस्तों एकदम ढाबों वाली सब्ज़ी है। और जो ये इसमें से हल्की हल्की सी बाफें उठ रही है ना, ये ज़रूर पड़ोसियों के घर तक जा, जा रही है। उन्हें भी पता चल गया कि आज कुछ अच्छा टेस्टी सब्ज़ी बन रही है। इतनी अच्छी बनाई है ये सब्ज़ी, अगर काश आज कोई मेहमान आ जाए और उनको तो मिनटों में हम खिला दे। इतनी अच्छी है, खाते खाते वो भी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे, इतनी टेस्टी सब्ज़ी हमने बना के।